आज कोई भी बेटा अपने पिता के लिए कुछ करने के लिए रेडी रहता है, जैसे उनको कहीं घुमाने ले जाना, उनको खुश रखने के लिए जो बन पाए करने के लिए रेडी रहते हैं। लेकिन सिर्फ नाइन इयर्स के वीर बेटे ने 18 केजी वेट बढ़ाया ताकि वो अपने पिता की जान बचाने के लिए बोन मैरो डोनेट कर सके। द स्टार की रिपोर्ट के अनुसार चीन के लू झिक्योन अपने पिता लू यानहेंग की इस तरह मदद करना चाहते थे जो सालों से कैंसर से जूझ रहे थे। सालों तक अपने बच्चे और फैमिली से अपनी बीमारी छिपाने के बाद लू ने आखिरकार उन्हें इसके बारे में बताया और स्वीकार किया कि उन्हें स्पाइनल BoneMarrowTransplant की सख्त ज़रूरत है। इसके बाद लू के तीनों बच्चे अपनी बोन मैरो दान करना चाहते थे, लेकिन उनका सबसे बड़ा बेटा होने से लू जिक्योन जो नाइन इयर्स का था रेडी हुआ, लेकिन इस भीषण ऑपरेशन से गुजरने से पहले कम से कम 18 केजी वेट बढ़ाने की ज़रूरत थी। महीनों तक इस निस्वार्थ झिक्योन ने एक दिन में फाइव टाइम्स खाना खाया। भले ही परिवार अच्छा नहीं था, फिर भी सबसे अधिक पौष्टिक भोजन उसे दिया गया था ताकि वेट बढ़ाने में मदद मिल सके। झिक्योन ने बताया कि पहले उसको खाना खाना अच्छा लगा, बाद में उसे पेट में दर्द भी होने लगा। ज़्यादा खाना खाने से उसे सो जाने का मन करता था। वो कठिन समय था जब पेट भरा होने के बाद भी उसे फिर से खाना खाना पड़ता था। फिजिकल पेन के बाद भी स्कूल में क्लासमेट्स उसे मोटापे के कारण चिढ़ाते थे कि वो मोटा हो रहा है लेकिन टॉल यानी ऊंचा नहीं। लेकिन प्रिंसिपल के इंटरफियरेंस के बाद उसे चिढ़ाना बंद हो गया। लू झिकियान आखिरकार अपने लक्ष्य पर पहुंच गया और BoneMarrowTransplant 9 सितंबर को हुआ, ठीक उसके पिता के जन्मदिन पर। पेकिंग यूनिवर्सिटी के पीपल हॉस्पिटल में ऑपरेशन होने के बाद उसके पिता ने सोशल मीडिया पर सफल ऑपरेशन के लिए आभार व्यक्त किया। यह एक ऐसा दिन है जिसे मैं कभी नहीं भूलूंगा। मेरे बेटे ने मुझे मेरे जन्मदिन पर जीने की आशा दी। उन्होंने मेरे लिए जो कुछ किया उसके लिए मैं अपने बेटे को धन्यवाद देता हूँ। ये news state news agency China ने पब्लिश की। तब इस ऑपरेशन के लिए डोनेशन 8 लाख यूएन तक पहुंच गया। अभी झिक्यूआन आउट ऑफ हॉस्पिटल है और डाइट पर है ताकि अपना वेट कम करे और कुछ दिन रेस्ट लेने के बाद फिर से स्कूल जाना शुरू करे। चलो जल्द ही मिलते हैं नए वीडियो के साथ Global Encyclopedia में।